राम राम। आज के इस वीडियो में हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय तीन कर्म योग का अंतिम श्लोक तैयालीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण एव शब्द पूरा होने के बाद में व पे अनुस्वार आधा म एवं, बू के बाद में लिखा हुआ है आधा द और ध से धनुष पूरा। ये शब्द हमने पिछले श्लोक बयालीस में भी देखा। द आधा है, बू के साथ आधा द बुध, ध पर ए की मात्रा धे, ए की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे हे, बुद्धे हे। पर दोनों अक्षर पूरे, इन दोनों में अमिक्स होगा। शब्द पूरा होने के बाद र पे अनुस्वार आधा म परम, बू के साथ आधा द बुध और ध आधे के साथ वा ध्वा बुद्ध्वा। पहला चरण रिपीट, एवं बुद्धेः परम बुद्ध्वा। दूसरा चरण, स के ऊपर बिंदी, क्योंकि शब्द के पहले अक्षर पर है तो आधा न नाक से बोला जाएगा। संस, त पूरे के साथ आधा भ, संस्तभ, या के साथ आता, या के साथ आधा त, यात मान, न में अमिक्स करेंगे यात्मान, माँ के साथ आधा त मात, म में अमिक्स किया मना, मात्मना। दूसरा चरण रिपीट, संस्तभ्यात्मानमात्मना। पहला और दूसरा चरण साथ में, एवं बुद्धेः परं बुद्ध्वा संस्तभ्यात्मानमात्मना। तीसरा चरण, ज में अमिक्स करना है, जही शत्रु, श में अमिक्स करना है। शब्द पूरा आने के बाद त्रु पे अनुस्वार आधा म शत्रुम, म में अमिक्स किया महाबाहो। तीसरा चरण रिपीट, जही शत्रुम महाबाहो। चौथा चरण, काम, म में अमिक्स करना है, काम, रू की मात्रा बड़ी है, लंबा खींचना, रूप, शब्द पूरा होने के बाद प पे अनुस्वार आधा म, काम रूपम, दुरा, स पूरा स में अमिक्स करेंगे स, द पूरे के साथ आधा म, दुरासदम। चौथा चरण रिपीट, काम रूपम दुरासदम। तीसरा और चौथा चरण साथ में, जहि शत्रुम महाबाहो काम रूपम दुरासदम। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, एवं बुद्धेः परं बुद्ध्वा संस्तभ्यात्मानमात्मना जहि शत्रुं महाबाहो कामरूपं दुरासदम। एक बार फिर से, एवं बुद्धेः परं बुद्ध्वा आत्मानमात्मना जहि शत्रुं महाबाहो कामरूपं दुरासदम। अब श्लोक का अर्थ देखते हैं। इससे पिछले श्लोक में हमने देखा कि भगवान अर्जुन को कामना जो मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है उसको मारने की आज्ञा देते हुए कहते हैं कि सबसे पहले अपनी इंद्रियों को वश में करना है, उसके बाद इस कामना रूपी शत्रु को बलपूर्वक मार डालना है। फिर भगवान ने पिछले श्लोक बयालीस में बताया कि इंद्रियाँ स्थूल शरीर से, जो शरीर है उस शरीर से इंद्रियाँ श्रेष्ठ है, क्योंकि शरीर के विषयों का ज्ञान इंद्रियों के द्वारा होता है। इंद्रियों की सारी गत, जो हर इंद्रियाँ दूसरी, एक इंद्रिय दूसरी इंद्रिय के कार्य को नहीं जान सकती, इसलिए इंद्रियों से श्रेष्ठ मन है, मन से भी श्रेष्ठ बुद्धि है और बुद्धि से श्रेष्ठ कामना है। अब ये हमने पिछले श्लोक पे देखा। आज के श्लोक से शब्दों का अर्थ देखते हैं। एवं, एवं यानी इस तरह या इस प्रकार, बुद्धि है बुद्धि से, परम यानी श्रेष्ठ या पर, पर का अर्थ हमने पिछले श्लोक में भी देखा था, श्रेष्ठ, सबल, प्रकाशक, व्यापक तथा सूक्ष्म। बुद्ध्वा, बुद्ध्वा यानी जानकर, संस्तब, संस्थब या संस्तब और या, या के जो य है यहाँ तक लेंगे, संस्तभ्य यानी वश में करके। अब य में आ की मात्रा है तो आत्मान मात्मना, ये दो शब्दों में बनेगा। आत्मान और मात्मना का जो म है वो ले लेंगे तो आत्मानम और आत्मना, ये दो शब्द बने। आत्मना यानी अपने द्वारा और आत्मानम यानी अपने आप को। आगे क्या है, जही, जही शत्रुम, जही यानी मार डाल, शत्रुम यानी शत्रु को। महाबाहो, हे महाबाहो अर्जुन, काम रूपम, काम रूपम का अर्थ हुआ काम रूप यानी कामना रूप जो शत्रु है उसको, दुरासदम यानी दुर्जय। पूरा अर्थ निकला इस तरह, बुद्धि से पर यानी जो बुद्धि से भी श्रेष्ठ कामना है उसको जानकर अपने द्वारा अपने आप को वश में करके हे महाबाहो इस काम रूपी दुर्जय शत्रु को मार डाल। तो इस तरह भगवान ने इस अध्याय के अंत में पूर्णतया अपने आप से अपने आप को जानकर इस काम रूपी शत्रु को मारने की आज्ञा अर्जुन को दी। तो भगवान ने यहाँ पर सबसे पहली बात तो क्या बताई कि बुद्धि से भी श्रेष्ठ क्या है, कामना, और उस कामना से भी श्रेष्ठ क्या है, अहम। अब यहाँ अहम जो है वो अहम कौन है, स्वरूप के बारे में अहम बात नहीं कही जा रही है, जिसको हम मानते हैं कि ये कर रहा है, हम अपने स्वरूप को न पहचान कर स्वयं को कर्ता मान लेते हैं ना, इसलिए ये अहम को बताया गया कि वो कामना अहम में रहती है, इसलिए बुद्धि से भी श्रेष्ठ ये अहम है। अगर ये हमारे स्वरूप में होती कामना तो ये स्वरूप कैसा है हमारा? चेतन है, अविनाशी है, तो मतलब जिसका कभी भी नाश नहीं होता है। तो कामना भी कभी भी नाश नहीं होती अगर वो अपने स्वरूप में होती तो। ये जड़ है तभी तो इसका नाश हो जाता है। आप जानते हैं एक कामना इंद्रियों के द्वारा जगती है, मन उस कामना को प्राप्त करने की इच्छा करता है, बुद्धि अलग-अलग प्रकार के संकल्प करती है, फिर जिसको हमने अहम मान रखा है वो ऐसे कुछ कर्म, ऐसे ऐसे कार्य करती है जिसके द्वारा बुद्धि के द्वारा किए गए जो जो भी अपने विचार है वो उसको प्रयोग करके अहम कार्य करता है। तो अगर वो कामना हमारे कौन से भाग में रहती, चेतन स्वरूप में रहती, तो उस कामना का कभी नाश ही नहीं होता। जबकि हम सब जानते हैं कि हम जिस भी बात की कामना करते हैं जब वो पूरी हो जाती है तो हमको ऐसा लगता है कि वो कामना पूर्ण हो चुकी है, नाश हो चुकी है। तो वो हमारे चेतन भाग में नहीं है, वो किस में है, जड़ भाग में है। तो यहाँ पर ये चीज़ तो हो गई। फिर यहाँ पर बोला कि बुद्धि से भी श्रेष्ठ जो अहम है, उस अहम में कौन रहता है, काम। उस कामना को मारने का उपाय क्या है, अपने द्वारा अपने आप को वश में करना। मतलब क्या, अपने द्वारा, अपने द्वारा मतलब अपने स्वरूप के द्वारा अपने आप को ही वश में करना। मतलब अपना संबंध किसके साथ में है, अपने शुद्ध स्वरूप के साथ, जो कैसा है, अविनाशी है, सुख का भंडार है, सहज है, उसके साथ में अपना संबंध स्थापित कर देना। और अपन हम किसके अंश हैं, परमात्मा के अंश हैं। इस बात को पहचान लेना कि हम इस संसार के तुच्छ भोगों के लिए नहीं बने हैं, हमारा संबंध तो उन परमात्मा से है जो चेतन है, जो अविनाशी है, सहज सुख राशि है। ऐसा मान लेने से स्वतः ही हमारा संबंध इन कामनाओं से कट जाएगा और हम इस शत्रु को पूर्णतया मानकर अपने पारमार्थिक उन्नति में लग सकेंगे। तो इस प्रकार भगवान ने बोला कि अपने आप से अपने आप को वश में करके इस कामना रूपी दुर्जय शत्रु को मारा जा सकता है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।